Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए नर्सरी क्लास के मैथ वर्कशीट लेकर आई हूँ। ये इतनी इजी और इंटरेस्टिंग तरीके से वर्कशीट बनाया है कि आप अपने बच्चों का मैथ का जो कॉन्सेप्ट है इजी वे में क्लियर कर सकते हैं और बच्चों को इजीली सिखा भी सकते हैं। और इंटरेस्टिंग रहने के कारण बच्चे भी इसमें इंटरेस्ट लेंगे और आसानी से सीखने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला जो है आपका ट्रेस द नंबर. इस वर्कशीट में जैसे आपने वन लिख दिया और ऐसे डॉट्स बना के बच्चों को उसके थ्रू लिखवा के आप प्रैक्टिस करवा सकते हैं। जैसे ऐसे डॉट्स बने हुए हैं तो इसमें बच्चे जो है धीरे से इसमें पेंसिल रख के और उस डॉट को मिलाने की कोशिश करेंगे और इस तरीके से आप वे अपना जो है नंबर सीख लेंगे। तो इस तरीके से आप सारे जो नंबर्स हैं उसे लिख के और उसके डॉट्स बना देंगे और फिर उसे उस डॉट को मिलाने के लिए कहेंगे। इससे वे अपना जो है ये ट्रेसिंग करना सीख जाएँगे, नंबर को लिखना सीखेंगे। दूसरा जो है count and match with numbers. इसमें आपको जितने भी फिगर्स दिए हुए हैं उन्हें काउंट करना है और उससे रिलेटेड जो नंबर्स हैं उससे आपको मैच करना है। तो बच्चों को जैसे ऐसे काउंट करना पहले सिखाएंगे, जैसे वन, अब आपको इस पिक्चर्स में आपको देखना है वन कहाँ है, जैसे यहाँ है, तो आप इसके थ्रू इससे मैच करना सिखाएंगे बच्चों को, ठीक है। फिर यहाँ काउंट करेंगे one two three four five six and seven, तो सेवन से मैच कर देंगे, ठीक है। फिर one two three four five six seven eight, तो आप इसको एट से मिलाना सिखाएंगे। जैसे इस तरीके से आप और भी बहुत सारे पिक्चर्स ड्रॉ कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप नंबर को मैच करना बच्चों को सिखा सकते हैं। बच्चे भी पिक्चर्स देख के उसे काउंट करने की कोशिश करेंगे और उसके अकॉर्डिंग जो नंबर्स हैं उसे वे मैच करेंगे। तो आप इस तरीके से आप वर्कशीट तैयार कर सकते हैं और बच्चों को करने की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। नेक्स्ट जो है colour the same number of circle as per the given numbers. अब इसमें क्या करना है कि आपको इधर नंबर्स दिए हुए हैं और इधर सर्कल बना हुआ है, तो आपको जितने नंबर्स हैं, जैसे यहाँ थ्री है तो आपको थ्री सर्कल्स पे इसे कलर करना है। जैसे थ्री है तो आप इसमें कलर करना सिखा सकते हैं, one then two then three.
जैसे यहाँ फोर नंबर है तो फोर सर्कल्स पे कलर करना है। जो भी कलर, वो चॉइसी कलर बच्चे को दे दे आप और उतने सारे कलर से आप बोले कि इतने नंबर्स को काउंट करो और देन उसे कलर करो। तो बच्चे अपने कलर करने की ट्रिक से वे कलर्स से भी एक्साइटमेंट रहेगा और वे बॉल्स पे कलर करते जाएँगे। तो जैसे टू है तो यहाँ मैंने टू कल पे सर्कल किया, सर्कल पे कलर कर दिया। फिर यहाँ वन है तो देन वन पे जो भी चॉइसी कलर आप चूज़ करने बोलो बच्चों को कि आप ये कलर, कोई भी कलर लो जो आपका कौन सा चॉइसी कलर है, फिर उसे लेके जितने नंबर्स हैं उतने पे सर्कल करके कलर करना है। देन यहाँ सिक्स है तो one two three four five six, six पे कलर कर दिया। फिर यहाँ पे फाइव है तो फाइव सर्कल पे कलर कर देना है। तो इस तरह से आप नंबर्स देन उसके अकॉर्डिंग जितने भी सर्कल है उसमें कलर करना बच्चों को सिखा सकते हैं। नेक्स्ट जो वर्कशीट है कलर बाय नंबर्स। यहाँ नंबर्स लिखा है, देन आपको कलर बता दिया गया है कि इतने ये नंबर टू में आपको ग्रीन ग्रीन कलर करना है, नंबर थ्री में pink colour, then number four में येलो कलर, सेवन नंबर पे ऑरेंज कलर, नंबर वन पे ब्लू, देन नंबर फाइव पे ब्राउन, नंबर सिक्स पे रेड। तो इस तरह से जो पिक्चर्स बने हैं, यहाँ ड्राइंग किया हुआ है, इस तरीके के आप कोई भी ड्राइंग बना सकते हैं, कुछ भी बटरफ्लाई, फेस या फिर फ्लावर कुछ भी बना सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप नंबर लिख ऐसे डॉट दे देंगे और जिस नंबर पे जो कलर करना है वो यहाँ से चूज़ करना है, फिर आपको वो कलर करना है। जैसे यहाँ इस बॉल में यहाँ टू नंबर है तो टू नंबर पे कौन सा कलर करना है, ग्रीन। तो बच्चों को आप बताएँगे कि इस नंबर पे आपको ग्रीन कलर करना है, नंबर टू पे ग्रीन कलर करना है। तो इस तरह से बच्चे जो हैं कलर भी चूज़ करना सीखेंगे, देन किस नंबर पे कौन सा कलर करना है ये भी समझ पाएँगे। Then number four, number four पे कौन सा कलर करना है, नंबर फोर पे येलो कलर करना है। Then number six, number six पे क्या है, रेड कलर। नंबर थ्री इसमें पिंक कलर करना है तो पिंक कलर चूज़ करने बोलेंगे। देन आता है नंबर वन, नंबर वन पे ये कलर है तो आपको ये कलर करना होगा।
इसके बाद आता है नंबर सेवन। नंबर सेवन में कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर। तो ऑरेंज कलर करना स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट नंबर आता है फाइव। फाइव में आपको ब्राउन कलर करना है। तो ये हमारा वर्कशीट ये कंप्लीट हुआ। तो इस तरह से बच्चे जब किसी ऑब्जेक्ट पे कलर खुद से करेंगे तो वे खुद भी बहुत ही एक्साइटेड होंगे। तो इस तरह से अलग अलग ऑब्जेक्ट आप बना सकते हैं, उसके पिक्चर ड्रॉ कर दें और उसे अलग अलग कलर से उसे कलर खुद से फील करने दें। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट वर्कशीट है शेप मैचिंग। तो शेप अलग अलग शेप बने हुए हैं। तो इसमें क्या है, शेप के साथ शेप को सेम शेप से मिलाना है। जैसे यहाँ ट्रायंगल है तो ट्रायंगल को ट्रायंगल से मैच करना है। तो ट्रायंगल यहाँ है तो इसे ऐसे मिलाएँगे। और ये सबसे बड़ी बात है कि इसमें एक ही शेप के जितने भी हैं ऑब्जेक्ट सारे को अलग अलग कलर किया गया है। तो बच्चे क्या है, डिफरेंट कलर होने के बाद भी शेप को पहचानना सीखेंगे। जितने शेप्स हैं तो उन्हें शेप्स को अलग से पहचानेंगे। जैसे सेम कलर यहाँ ब्लू कलर है बट यहाँ पे जो है ऑरेंज कलर है, लेकिन कलर से मैच नहीं करना है, शेप देख के मैच करना है। तो इस तरीके से बच्चे शेप भी पहचानना सीखेंगे। फिर यहाँ है स्क्वायर, तो स्क्वायर को स्क्वायर से मैच करना है। रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल को रेक्टेंगल से मैच करना है। फिर स्टार, देन आता है oval, semi circle, then circle. तो इस तरीके से बच्चे शेप मैचिंग करना सीखेंगे। तो इस तरह से बहुत सारे ऑब्जेक्ट बना के या फिर किसी भी पिक्चर का ड्रॉ करके उसे सेम से मैच करना सिखा सकते हैं आप। तो ये था हमारा मैथ्स का डिफरेंट टाइप का वर्कशीट, जिसके द्वारा आप बच्चों को अपने उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.